नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं गुंडे मवाली आखिर राजनेता कैसे बन जाते हैं, राजनीति में कैसे सफल हो जाते हैं, कैसे वो हमारे नेता बन जाते हैं। एक साथी ने सवाल पूछा था कि सर ज़्यादातर राजनेता करप्ट हैं, क्रिमिनल हैं, बदमाश हैं, या उनका बैकग्राउंड ऐसा रहा है, या बदमाश लोग आखिर कैसे सत्ता में स्थापित हो जाते हैं, कैसे वो लोग सत्ता के शीर्ष तक पहुंच जाते हैं और जनता उन्हें वोट क्यों कर देती है, मजबूरी क्या है जनता की, क्या मजबूरी है, क्या समस्या है, इसके बारे में थोड़ा सा गाइड करिए। तो मुझे लगा ये अच्छा टॉपिक है, बहुत सारे लोगों को पता चलेगा पर्दे के पीछे कि एक्चुअल में होता क्या है। असल में कोई भी बदमाश, गुंडा, मवाली पहले दिन सीधा राजनेता नहीं बनता। बहुत कम केस में ऐसा होगा कि वो अचानक राजनेता बन जाए। आहिस्ता आहिस्ता उनका राजनीति में पदार्पण होता है और जब तक वो राजनीति में नहीं होते हैं तब भी वो डायरेक्ट इनडायरेक्टली किसी ना किसी नेता या पार्टी के साथ कहीं ना कहीं अटैच रहते ही हैं, कुछ ना कुछ काम में इन्वॉल्व रहते ही हैं, उनका आपस में बिजनेस में या राजनीतिक गठजोड़ रहता ही है। तो होता क्या, शुरुआत ऐसे होती है कि जो व्यक्ति कोई गुंडा मवाली होता है वो अपने काम धंधे या जो भी गलत काम कर रहा होता है उन पर पर्दा डालने के लिए वो किसी पार्टी या नेता का समर्थक बन जाता है, क्योंकि उन्हें नेताओं की ज़रूरत होती है, उन्हें और नेताओं को भी उनकी ज़रूरत होती है। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत पड़ती है। नेता को क्यों ज़रूरत पड़ती है? क्योंकि जो नया नेता है, छुटभैया नेता है, ऐसी छुटभैया बदमाश है, दोनों को एक दूसरे का समर्थन चाहिए। नेता को समर्थन चाहिए कि किसी पर अपना रौब दिखाना हो, किसी को डराना धमकाना हो, तो उसके पास ऐसे लोग होने चाहिए कि मैं सफ़ेद पोश बना रहा हूँ और मेरे साथ ऐसे लोग रहें जो इस तरह का काम करते रहें। और जो इस तरह का काम करते हैं उन्हें नेताओं का संरक्षण चाहिए कि कभी पुलिस से या कहीं पर कोई दबिश हो, किसी तरह का अगर एलिगेशन आरोप लगे उन पर या वो पकड़े जाएं तो कोई हो जो उन्हें बचा ले। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे के ऊपर कभी गाड़ी नाव पर कभी नाव गाड़ी पर ये चलती रहती है और वो किसी भी नेता या पार्टी के समर्थक बन करके काम करना शुरू कर देते हैं। वो अगर लीडर होता है तो वो झंडे बैनर नहीं उठाता है, झंडे नहीं लगाता है, वो पर्दे के पीछे रह करके काम करता है। अगर उसके कार्यकर्ता होते हैं तो वो भीड़ में, रैली में भीड़ लाने का, भीड़ को मैनेज करने का, दूसरे वाले की भीड़ को कम करने का, दूसरे वाले के दिल में आतंक बैठाने का, इस तरह का काम नेताओं के लिए, पार्टियों के लिए करते रहते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता वो जो उनका लीडर होता है उसका पकड़ नेताओं के साथ, पार्टी के साथ आगे बढ़ती रहती है, मजबूत हो जाती है। अब क्या होता है, नेता और पार्टी की आड़ में कोई पद ले लेते हैं और अपनी दबंगई करने के लिए साथ साथ ही दबंगई भी करते रहते हैं, बदमाशी भी करते रहते हैं, पद ले लेते हैं छोटा मोटा। अगर निचले स्तर का कार्यकर्ता है तो उनको निचले स्तर पर पद दिला दिया, अगर बड़ा है तो उसको प्रदेश स्तर पर या जिला स्तर पर पद दिला दिया, अगर पर्दे के पीछे का ज़्यादा फेमस हो गया तो उसको पर्दे के पीछे रखते हैं, बट वो इनडायरेक्टली उसके नाम से कोई दूसरा व्यक्ति पद पर रहता है और पद लेकर के काम कर रहा होता है। तो नेता और पार्टी की आड़ में अब पद तक पहुंच जाते हैं। अब यहां तक तो वो राजनीति में इनडायरेक्ट है, फ्रंट पर नहीं है, यानी अभी वो लीड नहीं कर रहे, नेता नहीं बन रहे। अब क्या होता है, अब अगला स्टेप आता है। अब जब कभी-कभी पार्टी में बड़े स्तर या छोटे स्तर पर टिकट की मारामारी आती है और जातिगत समीकरण, धार्मिक समीकरणों में ये व्यक्ति जो दबंगई कर रहा होता है, जो बदमाशी कर रहा होता है, ये फिट हो रहा होता है।
उस एरिया में उसकी जाति के ज़्यादा लोग रहते होते हैं, उसके धर्म के ज़्यादा लोग रहते होते हैं, या ज़्यादातर ये लोग जो इस तरह का काम करते हैं, गुंडे मवाली होते हैं, ये ये अपने एरिया के लोगों के लिए रॉबिनहुड का काम करते हैं, अपनी छवि रॉबिनहुड की बनाते हैं। कैसे? चोरी डकैती करेंगे, गलत काम करेंगे, छीना झपटी करेंगे और उसका कुछ हिस्सा दान पुण्य में भी लगाएंगे, गरीबों की मदद करने में लगाएंगे, आ, किसी संस्था को दान करेंगे, कहीं पर आ, किसी आ, जो दिव्यांग लोग हैं उनकी मदद करेंगे, किसी गरीब की बच्चों की शादियां कराने में मदद करेंगे, उसमें थोड़ा बहुत आर्थिक रूप से उन्हें मदद करते रहते हैं। और किसकी मदद करते हैं? जो उनके अपने गुर्गे होते हैं उनके परिवारों की मदद करते हैं, उनकी जान पहचान वाले लोगों की मदद करते हैं। तो इस तरह से एक छवि बन जाती है और छवि बन जाती है कि ये व्यक्ति हमारी मदद करेगा। कई बार ये व्यक्ति जो बदमाशी कर रहा होता है, दबंग होता है, ये दबंग इसलिए ही बनता है क्योंकि ये प्रशासन के अत्याचारों के विरोध में खड़ा होता है। मान लो कहीं पर पुलिस का या प्रशासन का कोई अत्याचार हो रहा है गरीबों पर, आ, कोई कहीं इलीगल तरीके से रेहड़ी लगा रहे हैं, अपना खोमचे लगा रहे हैं, अपनी दुकानें लगा रहे हैं, और वहाँ पर पुलिस वाले आकर के या प्रशासन के लोग आकर के उन्हें हटाने की कोशिश करते हैं, उनसे हफ्ता वसूली करते हैं या उनसे पैसे लेते हैं। गरीब लोगों पे अत्याचार हो रहा होता है, जो नहीं दे रहा होता उसको हटा देते हैं, जो पैसे दे रहा होता है उनको लगाए रखते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये ऐसे पुलिस वालों से भिड़ जाते हैं। अब ये गरीब आदमी तो नहीं भिड़ सकता, ये उस गरीब आदमी के मसीहा बनकर के इस पुलिस वाले से भिड़ जाते हैं। यहाँ आपको पुलिस वालों को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, बदले में उनसे कुछ अपनी मदद के लिए खाना, सामान या कई बार हफ्ता वसूली भी शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से एक गठजोड़ बन जाता है कि व्यक्ति पार्टी में इस्टेब्लिश हो गया, अब टिकट ले आया। अब टिकट लाने के बाद क्या है, अब पार्टी के कार्यकर्ताओं की मजबूरी होती है, वो पार्टी के सिंबल के अलावा किसी और को वोट नहीं करते, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक्चुअल में लोकतंत्र नहीं चल रहा। कुछ लोगों को कड़वी लगेगी बात, बट सच्चाई है, मेरा फर्ज है सच्चाई बताना। लोकतंत्र क्या होता है? डेमोक्रेसी की परिभाषा है, परिभाषा है government of the public, for the public, by the public. But actual में हम क्या चुन रहे हैं? हम जनता के प्रतिनिधि चुन ही नहीं रहे, हम पार्टी प्रतिनिधि को चुनते हैं। और यहां परिभाषा हो गई है government of the party, for the party, by the party. Party के द्वारा, पार्टी के लिए, पार्टी की ही सरकार, क्योंकि हम पार्टी की सरकार को ही चुनते हैं। और जिस पार्टी से जो इसी की परिभाषा क्या रह गई है, government of the party, for the party, by the party. तो हम लोग पार्टी को ही चुनते हैं। अब मान लीजिए जिस भी पार्टी के आप समर्थक हैं, वो पार्टी किसी भी व्यक्ति को टिकट दे दे, आपकी मजबूरी होगी, आपको उसी को वोट करना है, आप उसके खिलाफ नहीं जाते हैं। जनरली पार्टी सपोर्टर या पार्टी के कार्यकर्ता पार्टी के निर्णय के विरोध में नहीं जाते हैं। ना तो छोटे कार्यकर्ता के पास इतना सामर्थ्य होता कि वो पार्टी के डिसीजन का अवहेलना कर सके, और बड़े लोगों को ये डर लगता है कि अगर हमने पार्टी के खिलाफ गए तो पार्टी से हमें निकाल दिया जाएगा। तो अब उस व्यक्ति को टिकट मिल गया। अब कई बार क्या होता है, ऐसे व्यक्ति सत्ता के शीर्ष तक पहुंच जाते हैं। और बदमाश लोग सत्ता के शीर्ष तक कैसे पहुंचते हैं? मान लीजिए टिकट मिला और टिकट मिलने के बाद कल ये व्यक्ति मंत्री बन गया।
विधायक था, राज्य में मंत्री बन गया, या सांसद था और केंद्र में मंत्री बन गया, उसकी पार्टी या संगठन को गठबंधन था और गठबंधन में उसका नाम आगे आ गया, क्योंकि इनके पास पैसा भी होता है तो ये पैसे से भी धन बल, बाहुबल हर तरह से मजबूत होते हैं, तो इनकी संभावना ज़्यादा होती है और कई बार तो सत्ता के शीर्ष तक पहुंच जाते हैं, ये डिसीजन मेकिंग बॉडी में पहुंच जाते हैं। अब मान लीजिए वो पुलिस वाले या वो प्रशासन के लोग जो इस व्यक्ति को जिसको अत्याचार किया, जिसने जो क्रिमिनल था, बदमाश था, गुंडागर्दी करता था, अब उसको सलूट मारना पड़ रहा है। तो अब वही लोग सत्ता में चले गए तो क्या करेंगे, उनके खिलाफ जितने भी केसेस होंगे, क्योंकि कोर्ट को भी इन्फ्लुएंस कर लेते हैं, गवाहों को भी इन्फ्लुएंस कर लेते हैं, और जब व्यक्ति सत्ता के शीर्ष पर पहुंच जाता है तो उसके खिलाफ बोलने की हिम्मत किसी में होती नहीं है। तो इस तरह से एक पूरा एक गठजोड़, एक कॉकटेल बन जाता है जिसमें राजनेता और बदमाश दोनों मिल करके सत्ता हथियारे होते हैं और कई बार बदमाश भी सत्ता के शीर्ष पर पहुंच जाते हैं। और कहना नहीं चाहिए, डेमोक्रेसी में ये एक बहुत बड़ी कमी है। जो लोग ऐसे ऐसे लोग भी, मतलब आप हैरान होंगे जान करके कि लोगों के ऊपर ऐसे ऐसे केस, और एक एक नहीं, दस दस बीस बीस पचास पचास केस वाले लोग संसद भवन में पहुंच गए, सांसद बन गए, विधायक बन गए, विधानसभाओं में पहुंचे हुए हैं, मंत्री बने हुए हैं वो लोग। तो ये विडंबना है, कमी है लोकतंत्र की, लेकिन ये कड़वी सच्चाई है। तो जिस साथी ने सवाल पूछा कि कैसे बन जाते, तो मैंने कुछ कुछ जा, जानकारी देने की कोशिश की, ब्रीफ में बताया मैंने, डिटेल में तो मैं अभी यहाँ नहीं बता पाऊँगा क्योंकि मेरी भी लिमिटेशंस है, हर बात पब्लिक डोमेन में नहीं रखी जा सकती है। और भी बहुत सारे स्तर पर ये नेताओं और बदमाशों का गठजोड़ होता है, बहुत सारी जगह सामने दिख नहीं रहा होता, लेकिन पीछे पर्दे के पीछे ये लगभग हैंड इन हैंड होते हैं, बहुत पक्की यारी दोस्ती होती है, एक दूसरे के समर्थक होते हैं और ज़रूरत पड़ने पर एक दूसरे के लिए हर तरह के काम करते हैं। मैंने कोशिश की इस वीडियो में आपको गाइड करने की, आगे भी गाइड करता रहूँगा। कोई और टॉपिक पर वीडियो चाहिए, कोई और सवाल हो, कुछ और पूछना चाहें तो ज़रूर बताइएगा। वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपको किसी और विषय पर टॉपिक पर वीडियो चाहिए या कोई और सवाल है, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।